Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 9th class की इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 21 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं worksheet number 21, describing places. Dear students, we learned how to describe people in the last few worksheet. Let us now learn how to describe people. इससे पहली वर्कशीट में हम पढ़ चुके हैं कि किस तरह से पीपल को डिस्क्राइब किया जाता है, मतलब उनकी पर्सनालिटी के बेस पर, उनकी फिजिकल अपीयरेंस के बेस पर, या उनके अट्रैक्टिव फिजिक को देखकर, या फिर उनके नेचर को देखकर, इस तरह से। तो यहाँ पर हम सीखेंगे कि किस तरह से प्लेस को डिस्क्राइब किया जाता है। देखिए यहाँ पर आपको ये एक प्लेस की पिक्चर दी गई है। चलिए इसके बारे में स्टडी करते हैं। The place in this picture looks like it's a market. It is some market. देखने में लगता है कि ये जो, ये पिक्चर जो है यह मार्केट की पिक्चर है। It is crowded with people and looks noisy. यहाँ पर लोगों की बहुत बड़ी भीड़ नज़र आ रही है। क्राउडेड का मतलब होता है भीड़। यहाँ पर बहुत बड़ी भीड़ में पीपल हैं एंड लुक्स नॉइजी। नॉइजी मतलब शोर। देखने में लगता है कि काफ़ी शोर शराबे वाली मार्केट है यह। There are shops all around. यहाँ पर चारों तरफ शॉप्स हैं। It looks like an old market. यह एक पुराने बाजार की तरह लग रही है। And the structures are not up to date. और इसका स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा आधुनिक, बहुत ज़्यादा नया, बहुत ज़्यादा अप टू डेट नहीं है, मतलब आजकल का नहीं है। It seems popular among people who wants to buy clothes. ऐसा लगता है देखने में कि जो लोग कपड़ा खरीदना चाहते हैं उनके लिए ये मार्केट काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी लोकप्रिय है। It doesn't seems very expensive market. यह देखने में बहुत ज़्यादा कॉस्टली मार्केट, बहुत ज़्यादा महँगी मार्केट नहीं लग रही है। इट ऑल्सो लुक्स कॉम्पैक्ट। यह काफ़ी सघन मार्केट है। कॉम्पैक्ट का मतलब होता है सघन, मतलब जहाँ पर काफ़ी भीड़ भड़ाका या फिर हम कह सकते हैं बहुत बड़ी संख्या में शॉप्स होती हैं। तो यह देखने में काफ़ी कॉम्पैक्ट लग रही है। A lot of shops have been set up in small space. देखने में लगता है कि बहुत छोटे से स्पेस में काफ़ी सारी शॉप्स हैं, लॉट्स ऑफ शॉप्स बनी हुई हैं। It also looks this picture was taken before Covid pandemic as no one is wearing a mask. और पिक्चर को देखकर हमें पता लग रहा है कि यह मार्केट का जो प्लेस है वह पिक्चर कोविड पेंडेमिक आने से पहले की है, क्योंकि किसी ने भी देखो यहाँ पर मास्क वियर नहीं किया हुआ है। तो इस तरह से हम प्लेसेस को डिस्क्राइब करते हैं। So all the words that have been highlighted describe this market place. तो ऊपर दिए गए पैसेज में जो वर्ड्स हाईलाइटेड हैं, जो वर्ड्स मतलब बोल्ड किए गए हैं वह मार्केट प्लेस को डिस्क्राइब कर रहे हैं। Many of you may have guessed it right as Chandni Chowk. हम चांदनी चौक को भी यदि डिस्क्राइब करेंगे तो हम ऐसे ही वर्ड्स को यूज़ करते हैं। Notice how these words describe the place and how they are dissimilar from the words we use to describe people. तो चलिए कुछ वर्ड्स पढ़ते हैं जो कि प्लेस को डिस्क्राइब करते हैं और देखते हैं कि यदि हम किसी पीपल को डिस्क्राइब करें या किसी प्लेस को डिस्क्राइब करें तो इन वर्ड्स में क्या कुछ सिमिलैरिटीज़ है। We usually describe places using following categories. हम किसी भी प्लेस को डिस्क्राइब करने के लिए कुछ कैटेगरीज को बनाते हैं। देखिए जैसे सबसे फर्स्ट है सेंसरी एक्सपीरियंस। उसके एक्सपीरियंस के बेस पर उस प्लेस को, उस पोजीशन को डिस्क्राइब किया जाता है। देखिए मैंने यहाँ पर इन सबका हिंदी मीनिंग लिख दिया है ताकि आपको समझने में ईजी हो। देखिए जैसे यहाँ पर है सबसे पहले ब्राइट, ब्राइट मतलब चमकदार। फोगी, फोगी मतलब धूमिल, मतलब जहाँ पर थोड़ा धूल, धूल मिट्टी टाइप का या फोगी एरिया होता है, अच्छे से क्लियर नहीं होता कुछ भी। जिजेंटिक मतलब विशाल, काफ़ी बड़ा एरिया है। डेजलिंग मतलब चकाचौंध, जहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइटिंग होती है इस तरह से। बॉगलिंग, बॉगलिंग मतलब चकमा देने वाला, मतलब आपने देखा होगा कई बार हम मार्केट में जाते हैं तो कुछ ऐसी स्ट्रीट्स होती हैं जहाँ पर हम घूमते रहे घूमते रहे, हमें पता ही नहीं लगता कि वो शॉप कहाँ पर है, तो हम वहाँ पर जाकर घूम जाते हैं। बॉगलिंग मतलब चकमा देने वाला। बम्पी मतलब उबड़ खाबड़ है। स्टिकी मतलब हिचकिचाने वाला, जहाँ पर जाते हुए हम हिचकिचाते हैं, इस तरह का प्लेस होता है। पायर्सिंग मतलब छेदने वाला, मतलब हमें पता नहीं लगता कि हमें कहाँ जाना है और हम कहाँ जा रहे हैं। तो इस तरह से कुछ एडजेक्टिव्स वर्ड्स हैं। देखिए जैसे पीसफुल, पीसफुल मतलब शांतिपूर्ण। लाइवली मतलब जीवंत। बसलिंग, बसलिंग मतलब हलचल। एन्चेंटिंग मतलब करामाती। मैजिकल मतलब जादू। ब्यूटीफुल मतलब सुंदर। अट्रैक्टिव मतलब आकर्षक। एंड पिक्चर्स क्यू मतलब निराला। कुछ लोकेशन भी हैं, कुछ ऐसी पोजीशन है, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो लोकेशन को डिस्क्राइब करने के लिए हम यूज़ करते हैं, जैसे लोकल मतलब स्थान, पोजीशन स्थिति, स्ट्रेटेजिक सामरिक, रफ खुरदरा, इंटीरियर आंतरिक, इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब महाद्वीपों के बीच है वह स्थान, रिमोट दूरस्थ मतलब जैसे हम कहेंगे कि रिमोट एरिया है, दूरस्थ दूर का एरिया है, इस तरह से। तो इंडोर मतलब वो प्लेस कहाँ है, हमारे घर के अंदर है। आउटडोर मतलब घर के बाहर है, वो प्लेस जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसको हम डिस्क्राइब कर रहे हैं, वो हमारे घर के बाहर है। तो इस तरह से हम इन वर्ड्स को यूज़ करते हैं किसी भी प्लेस को डिस्क्राइब करने के लिए। Now can you think of a few words which describe your school. आपको यहाँ पर कुछ ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो आपके स्कूल को डिस्क्राइब करते हैं। तो देखिए स्कूल के लिए हम कौन-कौन से वर्ड यूज़ करेंगे। पीसफुल, पीसफुल मतलब शांतिपूर्ण, कि हमारे स्कूल के आसपास काफ़ी पीसफुल एरिया है, शांतिपूर्ण एरिया है।
अमेजिंग मतलब अच्छा, हमारे स्कूल के आसपास का एनवायरनमेंट जो है वो अमेजिंग है, अच्छा है। लर्निंग एनवायरनमेंट मतलब पढ़ने वाला एरिया है कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं है वहाँ पर। रिजल्ट, अपने स्कूल का रिजल्ट इस तरह से आता है। लाइब्रेरी, हमारे स्कूल में लाइब्रेरी है। Awesome contribution to sports, sports का बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्कूल स्पोर्ट्स खेले जाते हैं। टीचर्स के बारे में लिख सकते हैं हम, केयर के बारे में कि भाई टीचर्स हमारी स्टूडेंट्स की बहुत अच्छी केयर करती हैं। रिस्पेक्ट टीचर्स, और टीचर स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने टीचर्स की बहुत अच्छी रिस्पेक्ट करते हैं। तो इस तरह से हम अपने स्कूल को डिस्क्राइब करने के लिए ये डिस्क्राइबिंग वर्ड यूज़ कर सकते हैं। Now practice, write a paragraph describing your school. यहाँ पर आपको एक ऐसा पैराग्राफ लिखना है जो आपके स्कूल को डिस्क्राइब करता है। तो चलिए लिखने स्टार्ट करते हैं। देखिए, my school name is X Y Z senior secondary school. यहाँ पर आप अपने स्कूल का नेम लिखिए। It is located in very peaceful area. यह बहुत शांतिपूर्ण जगह पर है। In our school there is an amazing learning environment. हमारे स्कूल के आसपास बहुत अच्छा लर्निंग एनवायरनमेंट है, मतलब कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई व्हीकल्स का शोर शराबा नहीं है। इस तरह से our school is good at yearly results and it's very be and it's being better day by day. हमारे स्कूल का रिजल्ट हर साल बहुत अच्छा आता है और दिन पर दिन यह बहुत अच्छा प्रोग्रेस करता जा रहा है। Our school has a very big library where more than thousand books are available. हमारे स्कूल में एक बहुत अच्छी लाइब्रेरी है जहाँ पर कम से कम भी थाउजेंड्स बुक्स हैं। Our school gives an awesome contribution to sports also. हमारे स्कूल में बहुत सारे स्पोर्ट्स का कंट्रीब्यूशन है। Students of our school have achieved many prizes in various sports. और हमारे स्कूल के बच्चे बहुत सारे स्पोर्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट प्राइज भी अचीव करते हैं। Teachers of our school care and love us. हमारे स्कूल के जो टीचर्स हैं वो हमारी बहुत केयर करते हैं, हमें बहुत अच्छा प्यार करते हैं। We respect all the teachers. और बच्चे भी अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट करते हैं। I love my school very much. मैं अपने स्कूल को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, प्यार करता हूँ। तो इस तरह से आप अपने स्कूल को यहाँ पर डिस्क्राइब कर सकते हैं। आप और भी डिस्क्राइबिंग वर्ड यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने आ, मतलब एडजेक्टिव्स या जो मैंने डिस्क्राइबिंग वर्ड यूज़ करे हैं आप वही यूज़ कीजिए। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारी वर्कशीट का पूरा Solution. उम्मीद है आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है और कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.